ताकत की कमी अगर आपको है, कुछ भी काम करने का दिल नहीं करता है, कमर पीठ में दर्द है, शरीर में बहुत ज़्यादा कमज़ोरी रहती है, आँखों की रोशनी कमज़ोर है, चेहरे पे अगर चमक नहीं रहती है, उम्र से पहले अगर आपको लग रहा है कि आपको बुढ़ापा आ रहा है, यानी कि बिल्कुल ही बहुत ज़्यादा आप वीक और कमज़ोर फील करते हो और बिल्कुल बहुत ज़्यादा लेजी हो, ऐसी खीर बनाना सिखा रहा हूँ जिसका वर्णन हमारी आयुर्वेद की किताब में श्री राजीव दीक्षित जी ने स्वदेशी चिकित्सा में किया है। तो वीडियो को आपको ध्यानपूर्वक अंत तक अवश्य देखना है। इस खीर को बनाने के लिए हम 100% नेचुरल इंग्रेडिएंट्स का यूज़ करेंगे जो कि हमारे किचन में बहुत आसानी से मिल जाते हैं और इसके 20 फ़ायदे जान करके आप हैरान रह जाओगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, है ना। हमें कुछ भी लाइक करने के पैसे नहीं मिलते हैं, बस हमारा motivation अप हो जाता है अगर आप हमारी वीडियोस को लाइक करते हो, पसंद करते हो। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन घंटे के बटन को दबाने के बाद ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी मैं अपने चैनल पे एक नई वीडियो अपलोड करूं किसी भी बीमारी से रिलेटेड, उसकी नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल में तुरंत एक सेकंड के भीतर मिल जाए। सबसे पहली औषधि हमने यहाँ पे ली है दोस्तों, आप देख सकते हैं अंजीर, जिसको हम हिंदी में फिग्स भी, अंग्रेजी में फिग्स भी कहते हैं, हिंदी में अंजीर कहते हैं। आपके गांव में क्या कहते हैं नीचे लिख के ज़रूर बताएं। अंजीर ऐसे पुरुषों के लिए बेहद ही लाभकारी है, बेहद ही फायदेमंद है, जिनको नीचे वाली गुप्त कमजोरी, नीचे वाले खीरे से संबंधित कोई कमजोरी, ताकत की कमी, उसकी टाइमिंग की कमी रहती है। और अगर आपको बहुत ज़्यादा कमजोरी है ना, तो दोस्तों आप हमारे हिमालयन आयुर्वेदिक आश्रम से स्क्रीन पे आपको संपर्क करने का माध्यम दिख रहा होगा, 10 से लेकर के शाम के साढ़े पाँच बजे तक आप संपर्क करके ऊर्जा शक्ति चूर्ण मंगवा सकते हैं, जिसको उत्तराखंड के हिमालय की जो जड़ी बूटियां हैं ना, 21, 21 जड़ी बूटियां, उससे बनाया गया है। ये दोस्तों इतना पावरफुल होता है कि नीचे वाले खीरे की लंबाई को और उसकी ताकत को दोस्तों 10 गुना तक बढ़ा देता है। और ये 100% नेचुरल है, आयुष मंत्रालय द्वारा प्रमाणित है और इसका किसी भी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। पहले दिन के ही प्रयोग से आपको असर देखने को मिलता है। ऊर्जा शक्ति चूर्ण का इस खीर को खाने के बाद में आपको प्रयोग करना है। रात को सोते समय आधा चम्मच दूध के बीच में मिला करके लें। स्क्रीन पे संपर्क करने का माध्यम दिख रहा है, उस पर संपर्क करके आप मात्र बारह सौ पचास रुपए में इसको मंगा सकते हैं, घर बैठे बैठे आपका नाम और पता दे करके। दोस्तों सबसे पहले हमने क्या किया था, जो हमारे पानी में भिगोए अंजीर थे उनको पीस करके हमने आठ से दस अंजीर लिए थे, पीस करके उनका बना लिया था पेस्ट और उसको अलग रख लिया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो नारियल होता है ना, आपके गांव में, आपके शहर में इसको क्या कहते हैं, खोबरा कहते हैं दोस्तों। हमारे गांव में, आपके गांव में नारियल कहते हैं, खोबरा कहते हैं, ज़रूर बताएं। और दोस्तों यहाँ पे हमने क्या लिया है, थोड़ी सी सूजी जो होती है ना, सूजी, वो लेकर के हम इसको यहाँ पे भून लेंगे। पांच लोगों को हम फ्री में देने वाले हैं ऊर्जा शक्ति चूर्ण।
अगर आप ऊर्जा शक्ति चूर्ण को फ्री में पाना चाहते हो तो सबसे पहले वीडियो को लाइक करके, एक मित्र के साथ व्हाट्सएप पे शेयर करके और हमें फॉलो करके नीचे कमेंट सेक्शन में यस लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप यस नहीं लिखेंगे तो हमें पता नहीं ना चलेगा कि किस किस ने लाइक, शेयर और हमें फॉलो किया है। यस लिखने में जो भी पाँच लोग हम चुनेंगे रैंडम, उनको हम घर पे फ्री में उनका एड्रेस लेके भिजवा देंगे दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने सूजी को भूनने के बाद में एक कढ़ाई में डाला था एक बड़ा चम्मच घी का, और घी डालने के बाद में मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे आप गाय का भैंस का दोनों का घी ले सकते हैं, बशर्ते बस वो घर पे बनाया हुआ होना चाहिए, यानी कि ताज़ा नेचुरल होना चाहिए। ऐसे आजकल डालडा के नाम पे जो घी मिलते हैं ना, वो आपको नहीं लेकर के आने हैं। अब इसके बीच में मैं मिला दूंगा, आपको याद होगा जो हमने पेस्ट बनाई थी अंजीर की, है ना, तो इस तरह से डाल करके धीरे धीरे आपको उसको दबाना है। अंजीर के पेस्ट को दबाने से क्या होता है ना, बहुत सख्त हो जाती है ये, तो दबाने से लाइट हो जाएगी एकदम। नारियल का बुरादा भी इसके बीच में मिला लीजिए। पाँच से छः जड़ी बूटियाँ और मिलाने वाले हैं, तो ध्यानपूर्वक देखिए। इसके फ़ायदे मैं आपको बताऊँ ना, आंखों की रोशनी तेज़ करता है पहली बात, चेहरे पे चमक बहुत ज़बरदस्त लाता है ये। उम्र चाहे आपकी चालीस क्रॉस करे कि पचास, चेहरे पे चमक रहेगी बीस पच्चीस वाली। अब यहाँ पे मगज़ के बीज, जिसको हम मेलन सीड्स कहते हैं अंग्रेजी में, वो भी मैंने इसके बीच में डालने हैं एक तिहाई कटोरी की मात्रा में। <clears throat> दोस्तों इसके बाद में आपको इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये जो मगज़ के बीज होते हैं ना, इनके बीच में हाईएस्ट क्वालिटी का कैल्शियम और प्रोटीन पाया जाता है, जो कि जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, कमर पीठ का दर्द, वात रोग की समस्या या फिर नसों की ब्लॉकेज के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, और हड्डियों से जिनके आती है कटकट की आवाज़, उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। थोड़ा सा जिंजर का पाउडर, सौंठ यहाँ ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं, टेस्ट बहुत बेहतरीन आता है, इसलिए मैंने यहाँ पे कम से कम बहुत कम एक चुटकी की मात्रा में यहाँ पे सौंफ का सौंठ का पाउडर डाला है, और अंजीर का पानी भी मिला दीजिए इसके बीच में, और साथ में थोड़ा सा और पानी मिलाइए, क्योंकि हम खीर बना रहे हैं ना, तो पानी कम होगा तो खीर कैसे बनेगी आपकी, बनेगी नहीं। तो मिला के इस तरह से इसको धीमी आंच पे मिक्स करते रहिए। मिक्स करते करते आपको अच्छे से ये ध्यान रखना है कि लम्प्स नहीं बनने चाहिए। इसमें आपको दालचीनी मिलानी है एक तिहाई चम्मच की मात्रा में, साथ में इलायची मिलानी है एक चौथाई चम्मच की मात्रा में, और यहाँ पे मैं मिला रहा हूँ पॉपी सीड्स, जिसको हम खसखस कहते हैं, थोड़े से मिला रहा हूँ। और जो हमने सूजी भुनी थी वो भी आपको इसके बीच में, पॉपी सीड्स और सूजी हमने एक साथ मिक्स की हुई है, तो हम दोनों को यहाँ पे क्या करेंगे, इसके बीच में डाल देंगे। आधे आधे, मतलब आधी आधी कटोरी की मात्रा में मैंने यहाँ पे पॉपी सीड्स, जिसको खसखस कहते हैं, वो लिया है।
आधी कटोरी की मात्रा में सूजी और दोनों को हमने भून लिया था और इस तरह से आपको मिक्स कर देना है इसको। जैसे आप देख रहे हैं ना यहाँ पे मैं मिक्स कर रहा हूँ। मिक्स करते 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 यहाँ पे आप जैगरी का पाउडर मिला दीजिए इसमें पीस करके, जो अपनी आते हैं ना गुड़ मिलता है मार्केट में, उसको ग्राइंड करिए और इसके बीच में मिला दीजिए। और रुकना नहीं है आपको ये चम्मच को चलाते हुए, रुकोगे तो ये खीर फट जाएगी आपकी, तो वो नहीं होना चाहिए दोस्तों। अच्छे से आपको धीमी आंच पे आपको इस तरह से चम्मच को चलाते रहना है और जैसी आपकी खीर बन के तैयार होगी ना, इसके बीच में आपको तीन जड़ी बूटियाँ मिलानी है। कौन सी जड़ी बूटियाँ मिलानी है वो बताने से पहले मैं आपको फ़ायदे बता देता हूँ। इसके अलावा आपकी आयु को ये कर देता है। पुराने ज़माने में जो दोस्तों हठ योगी होते थे ना, वो इसका सेवन किया करते थे और उनकी उम्र डेढ़ सौ साल तक मिनिमम मैं आपको बता रहा हूँ, डेढ़ डेढ़ सौ, ढाई ढाई सौ साल तक जीते थे। और ये कोई अनसाइंटिफिक बात नहीं बता रहा हूँ मैं। आप दोस्तों यूट्यूब पे सर्च करना, गूगल पे सर्च करना, विकीपीडिया पे शिवपुरी बाबा, वो भी इसको खाते थे। उनकी उम्र थी 136 साल जब उनकी मृत्यु हुई थी। तो दोस्तों इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितनी पावरफुल हमने आपको दवाई बनाना सिखाई है। थोड़ी सी गर्म होती है लेकिन उतनी भी गर्म नहीं है, इसको गर्मियों में खाया जा सकता है। निश्चिंत रहिए क्योंकि अंजीर को हमने पानी में भिगोया था। बहुत ज़्यादा अगर गर्मी है तो मगज़ के बीज को भी पानी में भिगो करके रख देना ताकि गर्मी पानी में भिगो करके किसी भी चीज़ की बाहर निकल जाती है। तो गर्मी में बस यही ख्याल रखना है कि आपको पानी में भिगो करके फिर बाकी स्टेप्स करने हैं। खीर बनके हमारे यहाँ पे रेडी है। थोड़ा सा अश्वगंधा, शतावर और सफ़ेद वाली मुसली एक एक चुटकी की मात्रा में एंड में इसमें मिक्स कर सकते हैं खीर बनने के बाद। इसका सेवन करें, ताकत, चुस्ती, फुर्ती, सफूर्ती और आलस्य सभी कुछ दूर हो जाएगा, ताकत बढ़ेगी, साथ में आयु भी आपकी लंबी करेगा, रोगों से आपको दूर रखेगा, इम्यूनिटी, रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाने में मदद करता है, साथ में सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार को भी ये होने से रोकता है। और दोस्तों इसका सेवन आपको हफ्ते में कम से कम दो बार करना है, उससे अधिक ना करें अगर आप सही से फ़ायदा पाना चाहते हैं। इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप चाहते हैं फ्री में हम आपको ऊर्जा शक्ति चूर्ण भेजें तो कमेंट सेक्शन में यस लिखें।